उज्यन के महाकालेश्वर मंदिर से करीब 6 किलोमीटर दूर ग्राम जबाशा में भगवान गणेश का प्राचीनतम मंदिर इस्थित है इसे चिंतामन गणेश के नाम से जाना जाता है गर्वग्रिह में प्रवेश करते ही हमें गौरी सुत गणेश की तीन प्रतिमाएं दिखाई देती हैं यहां पारवती नंदन तीन रूपों में विराजमान है पहला चिंतामन, दूसरा इच्छामन और तीसरा सिथि बिनायक ऐसी मानिता है कि चिंतामन गणेश चिंता से मुक्ति पदान करते हैं जबकि इच्छामन अपने भक्तों की कामनाएं पूर्ण करते हैं गणेश का सिथि बिनायक स्वरूप सिथि पदान करता है इस अध्वुत मंदिर की मूर्तियां स्वयंभू हैं चिंतामन गणेश परमार कालीन है जो की नौवी से तेरहमी शतावदी का माना जाता है इस मंदिर के शिखर पर सिह विराजमान है वर्तमान मंदिर का जीर्णोधार अहिल्यावाई हॉल करके शाशनकाल में हुआ पराणिक मानिताओं के अनुसार चिंतामन गणेश सीता द्वारा इफ्थापित शट विनायकों में से एक है जब भगवान श्री राम ने सीता और लक्षमन के साथ अवंतिका खंड के महाकालवन में प्रवेश किया था तब अपनी यात्रा की निर्विगनता के लिए शट विनायकों की इफ्थापना की थी ऐसी भी मानेता है कि लंका से लोटते समय भगवान राम, सीता और लक्षमन यहां रुके थे इनी पास में एक बावडी भी है जिसे लक्षमन बावडी के नाम से जाना जाता है बावडी करीब 80 फुट गहरी है मंदिर के मुखे पुजारी पंडित सीता राम ने बताया कि गणेख चतुर्थी, तिल चतुर्थी और पतेक बुधवार को यहां श्रधालों की काफी भीड रहती है चैत्रमास के पतेक बुधवार को यहां मेला भी भरता है मनुकामना पूर्ण होने पर हजारों श्रधालों तो दराज से पैदल चलकर मंदिर तक पहुँचते हैं सीता राम पुजारी बताते हैं कि सिंदूर और वर्ख से प्रातह गणेश जी का शंगार किया जाता है जबकि पर्व और उत्थव के दोरान दो बार भी लंबोदर गणेश का शंगार किया जाता है पुजारी बताते हैं कि मनों कामना पूर्ण करने के लिए श्रधालों यहां मनत का धागा बानते हैं और उल्टा स्वफ्तिक भी बनाते हैं मनत के लिए दूद दही चावल और नारियल में से किसी एक बफ्तू को चढ़ाया जाता है और जब इच्छा पूर्ण हो जाती है तब उसी बफ्तू का यहां दान किया जाता है लब वाहित जोडों के साथ ही नए वाहन खरीदने वाले लोग यहां विशेश रूप से बिहन बिनाशक गणिश्त का आशिरवाद लेने आते हैं किढ के जा मोगमिया जादया से फक्रागना खरीद के लुचक्तू hydraulic बिपार्णेशस